नमस्कार दोस्तों, Tech support Pradeep YouTube channel में आप सबका स्वागत करते हैं। दोस्तों, EPFO यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन बड़े बदलाव की तैयारी में है। बोल सकते हैं सरकार जो है बड़े बदलाव की तैयारी में eps पेंशन को लेकर EPFO पेंशन से संबंधित एक लेटेस्ट अपडेट निकल कर आ रहा है। बताऊंगा पूरी डिटेल से इस खबर के बारे में, इस न्यूज के बारे में कि ईपीएस 95 पेंशन को लेकर जो है क्या बड़ा बदलाव कर सकती है सरकार। वीडियो में आगे बढ़े उससे पहले छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप भी EPFO के मेंबर है, pf account holders हैं, eps पेंशनर्स हैं, इस तरह के रेगुलर अपडेट पाना चाहते हैं, चैनल पर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। चलिए जान लेते हैं पूरी डिटेल से इस अपडेट के बारे में। EPFO पेंशन अलर्ट, बड़े बदलाव की तैयारी में सरकार, अब जितना जमा करोगे उतनी ही मिलेगी पेंशन। और ये जो अपडेट है, न्यूज है आज की है 8 जनवरी 2021। यहाँ पे भी देख सकते हो EPFO New PF सिस्टम में भारी बदलाव की तैयारी, जितना पैसा कटेगा उतनी ही मिलेगी पेंशन। तो चलिए जान लेते हैं पूरी डिटेल से इस खबर के बारे में, इस न्यूज के बारे में। अगर इस न्यूज की माने तो निजी क्षेत्र के कामगारों के लिए एक अहम खबर है जिसका सीधा असर उनकी जेब पर हो सकता है। लेबर मिनिस्ट्री के शीर्ष अधिकारियों ने लेबर से जुड़ी संसदीय समिति को सुझाव दिया है कि EPFO यानी कि कर्मचारी भविष्य निधि संगठन जैसे पेंशन फंड को व्यवहारिक बनाए रखने के लिए मौजूदा व्यवस्था को खत्म किया जाए। उन्होंने डिफाइंड बेनिफिट के बजाय डिफाइंड कंट्रीब्यूशन की व्यवस्था अपनाने पर जोर दिया है, यानी कि pf मेंबर्स को उनके अंशदान यानी कि कंट्रीब्यूशन के मुताबिक बेनिफिट मिलेगा। सूत्रों के मुताबिक अधिकारियों ने गुरुवार को संसदीय समिति को बताया कि EPFO के पास 23 लाख से अधिक पेंशनर्स हैं जिन्हें हर महीने एक हजार रुपये पेंशन मिलती है, जबकि pf में उनका अंशदान इसके एक चौथाई से भी कम था। उनकी दलील थी कि अगर डिफाइंड कंट्रीब्यूशन की व्यवस्था नहीं अपनाई गई तो सरकार के लिए लंबे समय तक इसे सपोर्ट करना व्यवहारिक नहीं होगा। EPFO की सेंट्रल बोर्ड ऑफ ट्रस्टी ने अगस्त 2019 में न्यूनतम पेंशन 2000 रुपये से बढ़ाकर 3000 रुपये करने की सिफारिश की थी, लेकिन लेबर मिनिस्ट्री ने इसे लागू नहीं किया। संसदीय समिति ने इस बारे में लेबर मिनिस्ट्री से जवाब तलब किया था। सूत्रों ने टाइम्स ऑफ इंडिया को बताया था कि मिनिमम पेंशन 2000 रुपये करने में 4500 करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। अगर उसे 3000 रुपये कर दिया गया तो सरकार पर चौदह हजार पाँच सौ पिचानवे करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। गुरुवार की बैठक में अधिकारियों ने स्वीकार किया कि स्टॉक मार्केट में निवेश किया गया EPFO का बड़ा हिस्सा खराब निवेश साबित हुआ। कोविड नाइन्टीन महामारी के कारण इकोनॉमी में आई सुस्ती से इस निवेश पर नेगेटिव रिटर्न मिला। अधिकारियों ने बताया कि EPFO के 13.7 लाख करोड़ रुपए के फंड कॉर्पस में से केवल पाँच फीसदी यानी कि छियालीस सौ करोड़ रुपए मार्केट में निवेश किया गया। अधिकारियों के मुताबिक सरकार यह सुनिश्चित करने की कोशिश कर रही है कि EPFO फंड को जोखिम वाले उत्पाद और स्कीमों निवेश करने से बचा जा सके। तो दोस्तों ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा है सरकार की तरफ से। बोल सकते हैं EPFO सरकार जो आने वाले समय में बड़ा बदलाव कर सकती है कि जितना आपका pf का पैसा कटेगा यानी कि जितना पेंशन में कंट्रीब्यूशन आपका जमा होगा उतनी ही आपको जो है पेंशन मिलेगी। तो यहाँ पे देख सकते हो, बाकी दोनों न्यूज का लिंक जो है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया, वहाँ पे जाके अगर आपको दोबारा से इस न्यूज को पढ़ना है तो वहां से आप पढ़ सकते हो। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा था। बाकी देखने वाली बात ये होगी कि सरकार जो है क्या अपडेट लेके आती है, क्या नया फैसला लेती है। जब भी कोई अपडेट आएगा आपके साथ वीडियो के माध्यम से शेयर करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो हाईलाइट्स, EPFO जैसे पेंशन फंड को व्यवहारिक बनाए रखने के लिए मौजूदा व्यवस्था को खत्म किया जाए, यानी कि pf मेंबर्स को उनके अंशदान यानी कि कंट्रीब्यूशन के मुताबिक बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों यहाँ पे अधिकारियों ने यहाँ पे बताया कि देखिए यहाँ पे EPFO के पास जो है तेईस लाख से अधिक पेंशनर हैं जिन्हें हर महीने एक हजार रुपये पेंशन मिलती है, जबकि pf में उनका अंशदान इसके एक चौथाई से भी कम था। तो इसी को लेकर जो है सरकार बड़ा फैसला ले सकती है कि जितना आपका कंट्रीब्यूशन होगा उतनी ही आपको जो है पेंशन मिलेगी। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा था। और यहाँ पे देखिए यहाँ पे EPFO की जो सेंट्रल बोर्ड ट्रस्टी उन्होंने अगस्त 2019 में न्यूनतम पेंशन दो हजार रुपये से बढ़ाकर तीन हजार रुपये करने की सिफारिश की थी, लेकिन लेबर मिनिस्ट्री ने इसे लागू नहीं किया, क्योंकि यहाँ पे बताया है कि लेबर मिनिस्ट्री से जवाब तलब किया था। सूत्रों ने टाइम्स ऑफ इंडिया को बताया था कि मिनिमम पेंशन दो हजार रुपये करने से पैंतालीस सौ करोड़ रुपए का बोझ पड़ेगा। अगर इसे तीन हजार रुपये कर दिया गया तो सरकार पर चौदह हजार पांच सौ पिचानवे करोड़ रुपए का अतिरिक्त बोझ पड़ेगा। तो यहाँ पे इसी वजह से जो है पेंशन नहीं बढ़ा गई ईपीएस 95 पेंशन। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट निकल के आ रहा था। मेरे हिसाब से सरकार जो है eps पेंशन को बढ़ाने के मूड में नहीं है। अगर उनको बढ़ानी होती तो अब तक बढ़ा देती, और बाकी आने वाले समय में सरकार फैसला ले भी सकती है। बाकी जो भी कोई अपडेट आएगा आपको मैं बता देंगे, क्योंकि सरकार ने जो निर्णय छोड़ रखा है वो वित्त मंत्रालय पर और जो माननीय सुप्रीम कोर्ट है वहाँ पे भी जो है वहाँ से डिसीजन आना है, तो वहाँ पर जो है निर्णय छोड़ रखा है, वहाँ से जो भी कोई डिसीजन आएगा उसके बाद ही जो है जो श्रम एंड रोजगार मंत्रालय जो है डिसीजन लेगा। तो ये एक लेटेस्ट अपडेट निकलती आ रहा था। इसके बारे में आपकी क्या राय, क्या फीडबैक है, कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना। मिलते हैं नए अपडेट के साथ।